तो अगर आपको टैक्टर के नोजल के साइड में, यहां पे इंजन पे, यहां पे आपको डीजल मिलता है, तो वो कहां से लीख हो सकता है, उसके कारण मैं आज आपको बताऊगा, तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि यह आली जो नोजल वाली जो पाइप होती है, डीजल आज वाली यहां पर होती है तो यह तो यह वाली What यहां पर छोटी सी लगती है इसमें यहां पर बोल्ट लगता है तो होता है कि जो डिजल आगे छला जाता है सप्लाई के लिए चलता है तो यहां कट देख रहोंगे और यहां से वापस निकलता है तो यह यहांपे कैसे हो सकता है यहां यह लिक इसलिए हो सकता है कि अगर यह आपका इसे ही वाली बेंजो ऐसे ही फीट है इसमें काईदे में क्या होना चाहिए इसमें आपके ये जो वासर है दो ये लगने चाहिए एक इधर लगना चाहिए और एक बेंजो के इस साइड में लगना चाहिए इस तरह से ये दो लगने चाहिए और ऐसे ये आपका टाइट होना चाहिए तो अगर आपके ये वाले वासर जो है ये वाले खराब है या फिर एक और भी कारण हो सकता है कि मान लीजे कि मिस्टरी ने जब ये फिट किये थे तब उसने ये वासर चैज नहीं किये कोई ऐसा गंदे वाला जो वासर जिस पर दूल मिट्टी लगी है अगर ऐसा वासर लग लगातार यह फिर ही छा है यह और से वह आ उपर भी यहां से और यह उपर भी रहाँ तो मतलब यहाँ से लीक हो यह को रहा है और टाइट करना होगा फिर जाकर यह लीज़ करूकर आरा झाल